जमू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाई जाने से बौखलाया पाकिस्तान भारत को परमानु युद की खुले आम धंके दे रहा है और लगातार भारत को उकसाने की कारवाई कर रहा है अब पाकिस्तान ने बैलेस्टिक मिसाइल गजनवी का परिक्षण किया पाकिस्तान परिक्षण को सफल बता रहा है और डिंगे हाक रहा है लेकिन पाकिस्तान ये नहीं जानता कि भारत के आगे उसकी कोई उकात नहीं है अगर भारत की मिसाइल की बात की जाए तो पाकिस्तान दूर दूर तक नजर नहीं आता आए जानते हैं भारत और पाकिस्तान की पास कौन कौन सी मिसाइले हैं और किस तरह से भारत पाकिस्तान पर भारी नजर आता है भारत के पास प्रित्वी 2 है जिसकी रेंज है 350 किलो मीटर वहीं अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो प्रित्वी 2 के सामने पाकिस्तान बौना नजर आता है बदादे की नस्र मिसाइल की रेंज 60-70 किलोमीटर है अदाबली मिसाइल की रेंज 200 किलोमीटर तो वहीं गजनवी मिसाइल की रेंज 300 किलोमीटर है भारत के पास अगनी एक है जिसकी रेंज है 700 किलोमीटर तो वहीं पाकिस्तान की बात है शाहीन एक जिसकी रेंज है 750 किलोमीटर बात अगर अगनी दो के की जाए तो भारत के इस अगनी मिसाइल दो की रेंज है 2000 किलोमीटर जहां पर पाकिस्तान अगनी दो के सामने बौना नजर आता है पाकिस्तान के शाहिन 1A की रेंज 900 किलो मीटर है तो गौरी की रेंज 1250 किलो मीटर वहीं शाहिन 2 की रेंज है 1500 किलो मीटर तो वहीं अगनी 3 की बात की जाए तो इस मिसाइल के आगे भी पाकिस्तान बौना ही नजर आता है अगनी 3 की रेंज 3500 किलो मीटर है जहां अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान की अबबल मिसाइल की रेंज 200 किलो मीटर है और वहीं शाहिन 3 की बात की जाए तो इसकी रेंज 2750 किलो मीटर तो पाकिस्तान अपने मिसाईलों से यहीं पर ठंकर रहे गया लेकिन भारत लगातार आगे बढ़ रहा है अवे तक अगनी 3 की बात थी लेकिन अगनी 4 और अगर 5 की बात किये जाए तो इनकी रेंज सबसे जादा आगे है अगनी 4 की बात की जाए तो इसकी रेंज है 35-100 किलोमीटर वहगनी 5 की रेंज है 500-100 किलोमीटर जो नसर पाकिस्तान को नस्तनाबूत कर सकता है बलकि पाकिस्तान के असपास की लाकों पर भी असर डाल सकता है गज्रवी के परिक्षन से पाकिस्तान ने भले ही कोशिश की हो भारत को डराने की लेकिन भारत की शमता के आगे पाकिस्तान अपनी डर को छुपाने की कोशिश कर रहा है जो उसकी जबॉखलाहट से साफ जाहिर हो रहा है प्यूर रिपॉर्ट आर नाइंट टीवी